कैप ड्राइवर को पीटने वाली प्रिदर्शनी ने अब एक नया दावा किया है प्रिदर्शनी का कहना है कि कोई उससे एक तरफा प्यार करता है हलाकि वो उसको नहीं जानती लेकिन वो उसके पीछे पड़ा रहता है लिहाजा वो कई बार पुलिस से शिकायत कर चुकी है लेकिन पुलिस भी उसकी नहीं सुनती इसलिए वो परिशान रहती है हलाकि उसको पता नहीं है कि कौन है वो शक्स जो उससे एक तरफा प्यार करता है प्रिदर्शनी का कहना है कि वो उसका पीछा करता है लगातार छे महीने से कई लोग उसके पीछे पड़े हुए हैं वो उनको नहीं जानती बार बार उसको छेड़ा जाता है उसको परिशान वो समझ नहीं पा रही है कि आखिर वो कौन शक्स है जो लगाता उसकी तरफ आकरशित हो रहा है कि दर्शनी ने ये सारी बाते पुलिस को भी बताई है कि कोई उससे एक तरफा प्यार करता है हलाकि प्रिदर्शनी ने पुलिस पर तमाम आरोप लगाए है उसका कहना है कि वो कोट में सारी सच्चाई सामने लाएगी कि किस तरह से पुलिस अपना काम नहीं करती बार-बार शिकायत करने के बाद भी पुलिस उसकी शिकायत पर ध्यार नहीं देती और मोहले के लोग उसका मजाग उडाते हैं प्रिदर्शनी का कहना है कि वो इस बात से परिशान रहती है कि उसका लगातार पीछा किया जाता है। उसे डर है कि कोई उस पर हमला न कर दे। और इसलिए वो हमला करने वालों को पहले ही पीड देती है। फिलाल प्रिदर्शनी भी अब कोर्ट में ही जाना चाहती है। उसका कहना है कि वहीं पर वो सारी सच्चाई बया करेगी। ब्यूरो रिपोर्ट आज की खबर।